वेजिटेबल्स स्वास्थ्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और ये हमें फिट और रोग मुक्त बनाने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। जो लोग कंसिस्टेंट वेजिटेबल्स का यूज़ करते हैं, फ्रूट्स का यूज़ करते हैं, उनके अंदर क्रोनिक डिजीज़ होने के चांसेस काफ़ी हद तक घट जाते हैं, क्योंकि वेजिटेबल्स के अंदर इतने इम्पॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे शरीर को स्वस्थ और बॉडी के रख रखाव के लिए इम्पॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं। इन वेजिटेबल्स में प्याज एक अकेली वेजिटेबल है जो सर्वगुण संपन्न होती है, जिसमें various kind of vitamins, mineral and potent plant compound मिलते हैं जो हमें बहुत ही तरह के बेनिफिट से नवाजती हैं। तो आइए बात करते हैं 7 ऐसे अमेजिंग बेनिफिट जो रॉ onion यानी कच्चे प्याज खाने से हमें मिलती है। रॉ onion के फ़ायदे में सबसे पहला फ़ायदा जो हमें मिलता है, ये हमारे हार्ट हेल्थ को काफ़ी हद तक इम्प्रूव करता है, क्योंकि रॉ onion में पाए जाने वाला हाईली एंटीऑक्सीडेंट एलिमेंट फ्लेवोनॉइड्स हमारे बैड कोलेस्ट्रॉल यानी LDL को काफ़ी हद तक जो है वो कम करता है। एंड दूसरा पावरफुल एलिमेंट थायोसल्फनेट जो बेसिकली हमारे ब्लड थिनर का काम करता है, जो हमारे ब्लड की कंसिस्टेंसी को मेंटेन करता है, जिससे हम हार्ट अटैक और स्ट्रोक जैसे सिम्टम से बच पाते हैं। रॉ onion का जो सेकंड फ़ायदा है, ये हमें कैंसर से प्रिवेंट करता है, क्योंकि रॉ onion के अंदर पाए जाने वाला vitamin c और एंटीऑक्सीडेंट्स बॉडी के अंदर फ्री रेडिकल्स कंपाउंड को इरेडिकेट करके बॉडी को कैंसर के अगेंस्ट में हेल्प करता है, जिसकी वजह से बॉडी के अंदर कैंसर की ससेप्टिबिलिटी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। तीसरा सबसे महत्वपूर्ण फ़ायदा जो रॉ onion का है कि इसमें रीच ऑफ एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। इनफैक्ट इसमें जो है more than 25 different of flavonoid antioxidant हैं, जो एंटीऑक्सीडेंट आपके बॉडी में ऑक्सीडेशंस को इनहिबिट करते हैं, जिससे बॉडी के अंदर सेलुलर डैमेज होने से बॉडी बचती है, जिसकी वजह से बॉडी में होने वाली बड़ी बीमारियां जैसे cancer, diabetes and heart disease होने से ये प्याज हमें बचाता है। चौथा जो इम्पोर्टेंट फ़ायदा है रॉ onion खाने का कि ये हमारे बोन के हेल्थ को काफ़ी इम्प्रूव करता है, because according to US Department of Agricultures एक onion के अंदर मोर देन 25.3 मिलीग्राम कैल्शियम्स मिलता है, जो हमारे बोन को काफ़ी स्ट्रॉन्गर बनाता है। अगर आप खाने में सैलेड यूज़ करते हैं और उस अगर सैलेड में अगर आप रॉ onion यूज़ करते हैं तो आप विश्वास करें कि ये आपके बॉडी के अंदर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को काफ़ी हद तक घटाती है। बॉडी को एंटीऑक्सीडेंट्स के लेवल को बूस्ट करके ये बॉडी में होने वाले बोन लॉस यानी ऑस्टियोपोरोसिस से काफ़ी हद तक आपको बचाती है।
फिफ्थ नंबर जो फ़ायदा है कि ये हमारे स्किन और हेयर को काफ़ी इम्प्रूव करता है, क्योंकि रॉ onion के अंदर पाए जाने वाला vitamin A, C and K हमारे बॉडी में या ख़ास करके अगर फेस की बात करें तो फेस में होने वाले पिगमेंटेशंस जैसे मेलाज्मा, फिकल्स, इन सारे से इम्प्रूव होने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इसके साथ साथ ही ये होने वाले यूवी रे के हार्मफुल इफेक्ट को भी काफ़ी हद तक घटाता है। इसी के साथ साथ रॉ onion में पाए जाने वाला vitamin c बॉडी में कोलेजन के लेवल को काफ़ी हद तक बढ़ाता है, जिससे हमारे स्किन का स्ट्रक्चर और हेयर के स्ट्रक्चर में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। 6 नंबर फ़ायदा के बारे में अगर बात करें तो ग्लोबली ह्यूज अमाउंट पे सफरिंग वाली डिजीज़ में जो शुमार है डायबिटीज़ का, ये शुगर के लेवल को काफ़ी हद तक कंट्रोल करने में मदद करती है। प्री डायबिटिक कंडीशंस में onion काफ़ी हद तक हेल्प करती है, because इसमें पाए जाने वाले compound quercetin and sulphur compound जो होते हैं वो एंटी डायबिटिक इफेक्ट दिखाते हैं बॉडी के अंदर। तो ऐसे कंडीशंस में जब आपके बॉडी में इंसुलिन रेसिस्टेंस डेवलप हो रहा हो या प्री डायबिटिक कंडीशंस में हो, रॉ onion आपको हेल्प कर सकती है। Number, this is the last but not least, ये हमारे डाइजेस्टिव हेल्थ को काफ़ी हद तक इम्प्रूव करती है, because onion के अंदर पाए जाने वाले फाइबर एंड प्रीबायोटिक्स जो होते हैं हमारे गट के हेल्थ को काफ़ी इम्प्रूव करते हैं, क्योंकि जो प्रीबायोटिक होते हैं ये हमारे गट के फ्रेंडली बैक्टीरियाज को काफ़ी हद तक इम्प्रूव करते हैं, जिससे हमारे गट का परफॉर्मेंस बढ़ता है और हमारे बॉडी में मिनरल के एब्जॉर्बेशंस बढ़ता है। तो इनडायरेक्टली प्याज हमें मिनरल एब्जॉर्बेशन यानी ट्रेस मिनरल एब्जॉर्बेशन में भी काफ़ी हद तक हेल्प करता है। होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। Thank you for watching.